तो Flipkart का sale चल रहा है और इस sale में आपको Asus Zenfone Max Pro M1 जो है 7500 रुपीज का मिल रहा है मतलब 7500 रुपे में Asus Zenfone Max Pro M1 with Snapdragon 636 processor मिल रहा है क्या आपको खरीदना चाहिए कि नहीं इस वीडियो में उसी topic के बारे में बात करेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें बेना कहीं मत जाना वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि मैं आपके लिए कुछ ऐसे इंट्रस्टिंग और डिफरेंट टॉपिक्स पर वीडियो बनाता रहता हूं और इंस्टेग्रम का इडि यहां कहीं दिख रहा होगा उसमें जाके आप फॉलो कर सकते हैं डेली अपडेट्स के लिए और हम इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे परलए एक बात बताथ है इस फोन को मैंथे मतलब इस पिरियंस किया है क्योंकि मैरे एक दोस्त के पास यह पोन था तो इस बात कर लेते हैं आज इस खाल करें जो भी फोन आ रहें 10,000 रुपे के नीचे इन सारे फोंसे हैं आपको polycarbonate back मिल जाती है polycarbonate back को कमी यह है कि वो scratch हो जाती है easily आपको वो grip नहीं मलता अच्छा का सब्सक्राइब नहीं मलता और क्या है scratch हो जाती है जल्दी पर Canadian इस फोन में क्या है metallic back मिल जाती है metallic back का यह अची बात है कि सबसे पहली बात हो यह है कि grip आपको काफी अच्छा मिल जाता है second बात जादा easily scratch नहीं होता यह दो काफी जादा अच्छी बात है तो इस समय भी इस age में भी यह जो design है काफी अच्छी तरीके से age हुआ है इसमें आपको अच्छी खासी design मिल जाती है metallic back वाली design मिल जाता है जो अभी भी हमें modern लगता है ठीक है 18 is to 9 aspect ratio वाली display है जो अभी notch वगेरा तो है नी इसलिए तोड़ा साथ आपको लग सकता है कि outdated है पर मेरे साब से यह design फिर भी काफी ज्यादा अच्छा है क्योंकि इसमें full HD plus का resolution में देखने को मिलता है मतलब 8000 7500 में 8000 क्यों बोल रहा हूं मैं 7500 में आपको full HD plus का resolution देखने को मिल जाता है full HD plus मैं मजात नहीं कर रहा हूं ठीक है और इसमें wide 1L1 का support भी है मतलब आप अपने amazon हो या hotstar हो या कुछ भी हो जिसमें आप full HD plus का content stream कर सकते हो wide 1L1 का support है एक 7000 रुपय वाले phone में 7500 वाले phone में आपको wide 1L1 का support देया गया है तो बहुत ही जादा अच्छी बात है इसमें आपको 3GB RAM 32GB ROM वाला video टेकने को मिल जाता है जो इस price में काफी अच्छी बात है क्योंकि इस price में आपको सिरफ Redmi 7A मिल जाती है जो 2GB RAM वाला version मिलते है और उसमें भी Snapdragon 632 मिलता है और इसमें हमें Snapdragon 636 मिलता है जो कि बहुत ज्यादा अच्छा improvements लेके आता है Snapdragon 632 के अगर comparison में हम देखा जाती है ठीक है और एक और बात है अगर आपको इस range में अगर आप देखते हो कि और क्याटा फोन्स मिलता है तो आपको camera मिल जाता है जो में अपर्चर है f1.8 का और उसके बाद आपको 5 Megapixel के depth sensor है जिसका अपरचर है 2.0 का ठीक है तो camera बहुत ही ठीक है ज्यादा अच्छा भी नहीं क्योंकि जब रिलीज हो आता तब भी ज्यादा अच्छा ने था ठीक मतलब अब वो average camera performance है पर इसका एक 7500 का camera 4K में video shoot करता है तो यह बहुत ही जादा अच्छी बात है कि अगर आपको 4K में video बनाना है तो यह camera को यह phone को आप ले सकते हो क्योंकि 4K में shoot करता है ठीक है और battery की बात करी जाए तो 5000 mAh का battery आपको देखने को मिल जाता है मतलब 5000 mAh का battery और charging micro USB है time लगेगा 3 गंटे से जादा लगेगा यह मानना पड़ेगा पर आपको अराम से दो दिन का battery backup भी देगा यह भी आपको मानना पड़ेगा ठीक है और overall अगर एक complete package की बात किया जाए मेरे इसाब से 7500 में बहुत ही बड़िया डील है 7500 में इससे बड़िया phone आपको मिल नहीं सकता snapdragon 636 take full HD display take cameras take 4K video shooting take 5000 mAh battery take और क्या चाहिए आपको phone में आप बताइएगा और इससे सबसे बड़िया बात यह है कि Android 9 Pie पे चल रहा है stock android है तो आपको updates मिलती रहेगी लगबग stock android वाला feeling है ठीक है लगबग ऐसा मान के चलो blotwares है ही नहीं लगब लगब stock android वाली लोग आपको इस phone में देखना को मिल जाती है तो यह भी काफी जादा अच्छी बात है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो like करें बिन जाना कई में जाना इस phone को अगर आपको खरीदना है तो flipkart में इसका sale है आप जाके खरीद सकते हैं लिंक तो मैं नहीं दूँगा आपको जाके खरीदना पड़ेगा फ्लिपकार्ट ओपन केज है उसमें लिक्या असुस एनफोर max pro m1 आप खरीद सकते हैं 3GB RAM का रेट है 7500 रूपया 4GB का रेट है 8500 रूपय हजार रूपय एक्स्राद होगे तो आपको 4GB RAM वाला वेरेंट और 64GB ROM वाला वेरेंट भी मिल जाएंगा जो कि काफी बढ़ीए डियल है मेरे हिसाब से अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो चैनल का सब्सक्राइब कर लो क क्योंकि मैं आपके लिए कुछ ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो बनाता रहता हूं और इंस्टेग्राम में फॉलो कर लो क्योंकि लेटर्स्ट अबडेट्स में वहाँ पर डालता रहता हूं अखली वीडियो में मिलते हैं तब तक मैं जोन्स आप सभी से विदा लेता हूं झाल